A very good evening and a very very warm welcome back to all of you dear learners. आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से डेली न्यूज एनालिसिस में। और आज हम बात करने वाले हैं 25 October के दैनिक समसामयिक विषयों के ऊपर बाइलिंगुअल लैंग्वेज में। आज से 216 दिन बचे हैं आपकी प्रीलिम्स एग्जाम में। क्या है आपका प्लान और किस तरीके से चल रहा है एग्जीक्यूशन, कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि अच्छे से प्लानिंग किया तो मान के चलिए आने वाला वर्ष आपके लिए वाटरशेड ईयर साबित होने वाला है दोस्तों। और गोज विदाउट सेइंग, जब भी आप प्लानिंग करो अपने आप से डेली जरूर कहीं ना कहीं इंट्रोस्पेक्शन, या मैं ये कह दूं कि आपको आत्म मूल्यांकन जरूर करना चाहिए, खुद के साथ में कुछ समय जरूर निकालो। Talk to yourself once in a day, otherwise you may miss meeting the intelligent person in this world. क्योंकि मैं ये कहता हूं कि हो सकता है आपके दोस्त हैं बहुत अच्छे, आपके पेरेंट्स बहुत अच्छे हैं, आपके टीचर्स बहुत अच्छे हैं, आपके भाई बहन बहुत अच्छे, आपका इनर सर्कल बहुत स्ट्रांग है, पर सर आपको आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। So, dear students, dear aspirants, dear brothers, dear sisters, I urge you all कि हर रोज खुद के साथ में जरूर बैठा कीजिए। सुबह में 5-10 मिनट, शाम में 5-10 मिनट, कोई योगा कोई मेडिटेशन का नहीं कह रहा हूं मैं, आपको शांति से चित्त को एकाग्र करके खुद के साथ बैठ करके जो आपने निर्धारित कर रखा है, जो आपने निश्चित कर रखा है, उसके ऊपर आपकी क्या बेसिकली आगे की प्लानिंग है और वो प्लान कैसे एग्जीक्यूट हो रहा है या नहीं हो रहा है, उस पर कहीं ना कहीं जो है आप अपना दृष्टिपात जरूर करें, आप अपना जो ध्यान केंद्रित जरूर करें दोस्तों। आपको स्वतः ही खुद की कमियां पता लग जाएगी, आपको स्वतः ही बेसिकली लूप होल्स दिखने लग जाएंगे और धीरे-धीरे उनको हम सुधार पाएंगे दोस्तों। आज दोस्तों हम बात करने वाले हैं ओलंपिक्स से रिलेटेड। ओलंपिक्स में सिटीज का चयन किस तरीके से किया जाता है, सिम कार्ड के बारे में बहुत जानकारी आपने ली होगी। आज हम जानकारी लेंगे ई सिम कार्ड के बारे में और किस तरीके से ई सिम कार्ड आने वाले टाइम में एनवायरमेंटल फ्रेंडली भी सिद्ध होने वाले हैं और तकनीकी रूप से भी बेसिकली जो है यह ज्यादा उपयोगकारी सिद्ध होने वाले हैं। अब बेसिकली एक कानून के अंतर्गत पुलिस स्टेशंस के अंदर ही डीएनए और फेशियल रिकॉग्निशन के लिए पूरा डिटेक्शन सिस्टम लगाया जाने वाला है, उसको जानेंगे, सीखेंगे और विचारेंगे। अब जो दृष्टि बाधित होते हैं, जो आई से नहीं देख पाते हैं कि कोई विषय वस्तु आपके पास में शाकाहारी है या मांसाहारी है, ग्रीन लेबल है, रेड लेबल है, तो जो खाद्य वस्तुएं हैं, एडिबल चीजें होती हैं, उन पे जो लेबल है अब वो क्यूआर कोड के साथ में आने वाला है। तो इसकी भी हम एक यूटिलिटी देखेंगे एक एग्जाम्पल के रूप में, जो हम तकनीकी का कहीं ना कहीं दैनिक दैनिक लेवल पे क्या प्रयोग कर सकते हैं। तत्पश्चात अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में हम भूटान और चाइना की सीमा वार्ता पे बात करेंगे, जो भी हालिया में बेसिकली सुर्खियों में रही है, और हिमालयी क्षेत्रों में जो त्रासदी चल रही है लगातार, किस तरीके से जो डिजास्टर्स हिमालयन क्षेत्र के अंदर देखने को मिली हैं और हम इन डिजास्टर्स को कैसे रोक सकते हैं, इस पे बेसिकली हम बात करेंगे कि त्रासदियों को कम करने के लिए हम क्या कर पाएंगे। आप इस क्लास की पीडीएफ जो है हमारे इस ऑफिशियल टेलीग्राम हैंडल से ले पाएंगे, जगदीश जांगिड़ सर पीडब्ल्यू। इसके लिंक के लिए आप टेलीग्राम पे at the rate J J sir P W U P P S C भी लिख सकते हैं। क्लास के उपरांत इसकी समरी पीडीएफ भी आपको मिलेगी, हिंदी में अलग और इंग्लिश में अलग। अब दोस्तों आपको अगर कोई होमवर्क सबमिट करना हो, क्लास रिलेटेड कोई क्वेरी है, तो सीधा लिखेंगे जे जे सर यूपीएससी और आप रीच आउट कर पाएंगे मुझ तक। आपकी कोई भी क्वेरी है आप टाइप करके ऑडियो फॉर्मेट में, टेक्स्ट फॉर्मेट में, आंसर राइटिंग फॉर्मेट में शेयर कर पाएंगे दोस्तों। अब हम दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज के एडिटोरियल पे बात करते हैं। यह एडिटोरियल रेदर मैं कहूं इसके कई सारे आयाम हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। आज हम इसके जिस आयाम, जिस डायमेंशन के ऊपर बात करने वाले हैं दोस्तों, वह आपके पास में पिछले छोटे-छोटे एडिटोरियल्स को, आर्टिकल्स को ही इकट्ठा करके यह आयाम दे रखा है। मतलब मिटिगेशन के ऊपर बात किया गया, कैसे हम ये जो ट्रेजेडीज होती हैं, ये त्रासदियां होती हैं, ये डिजास्टर्स होती हैं, उन त्रासदियों को हम कैसे कम कर सकते हैं, डिजास्टर्स को कैसे कम कर सकते हैं। तो यहाँ पे मिटिगेशन की बात की जा रही है कि क्यों बार-बार बेसिकली हिमालयन क्षेत्र के अंदर आपके कश्मीर से लेके उत्तराखंड से लेकर के अभी सिक्किम में भी बेसिकली हालिया में कई सारी घटनाएं देखी गई हैं जो प्राकृतिक नजर आती हैं, पर उसके पीछे कई मानव जनित कारण हो सकते हैं, और किस तरीके से हम बेसिकली उन प्राकृतिक घटनाओं को मानव जनित प्रयासों के माध्यम से मिटिगेट कर पाएंगे, उन त्रासदियों को कम कर पाएंगे। The Hindu के अंदर यह ऑपेड होता है, ओपिनियन पेज के ऊपर आप देख पाएंगे mitigating tragedies in the Himalayan region, environment के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण, जीएस पेपर थ्री का कंटेक्स्ट है दोस्तों। और यहां पे आप एक नया शब्द पढ़ने वाले हैं, G L O F. G L O F का मतलब होता है ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड। कई बार क्या होता है कि ग्लेशियर का पानी इकट्ठा होता जाता है पहाड़ों के बीच में, और पहाड़ों के बीच में वो पानी इकट्ठा होने के कारण बेसिकली क्या है, एक झील सा, एक रिजर्वायर सा बेसिकली वो बना लेता है। अचानक किसी तरीके से जल की मात्रा बढ़ जाने से, किसी तरीके से बेसिकली और किसी प्रकार के प्राकृतिक अप्राकृतिक कारणवश यह झील जो है हाथों हाथ बेसिकली इसका पानी जो है लार्ज अमाउंट में क्या होता है आपके पास में बहना शुरू कर देता है। It is causing the flood.
अचानक से ज्यादा मात्रा में पानी आ जाएगा क्षेत्र के अंदर तो हम उसको क्या कहेंगे? फ्लड, बाढ़ कहेंगे। तो सर किस तरीके से ग्लेशियर की जो लेक्स होती हैं, हिमनदों की जो यहाँ पे झीलें होती हैं, वो अचानक से झील के फटने के साथ कारण, जैसे बाँध के फटने के कारण भी तो बेसिकली बाढ़ आती है, है ना, तत्सम रूप से ही सेम इसी प्रकार से ही आपकी यह ग्लेशियल लेक्स के भी बर्स्ट होने से, आउटबर्स्ट होने से, टूट जाने से, फूट जाने से भी आपके पास में हैवॉक्स बेसिकली देखे गए हैं सिक्किम में। गत सप्ताह बेसिकली हमने इसको क्लियर किया था कि सर तीस्ता नदी के आसपास में यह कहीं न कहीं आपके पास में ग्लेशियल लेक देखी गई और इस ग्लेशियल लेक का पानी जो है वह अपने डाउनस्ट्रीम वाटर, अ, जो है फ्लड की तरह बहा और वहां पे रिहायशी एरिया हो और इवन आपके पास में यातायात भी जो है काफी लंबे समय तक प्रभावित, अ, रहा था आपके पास में। So magnifying the risk of the climate change induce the GLOF across the Himalayan region. तो यह तो एक प्रकार है, एक टाइप है कि किस तरीके से जलवायु परिवर्तन जो है, क्लाइमेट चेंज जो है, वह ग्लॉफ नाम की या, आ, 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 प्राकृतिक आपदाओं को, जलवायु जनित आपदाओं को भी बेसिकली जन्म दे रहा है। उसका उदाहरण अगर आपको सिद्ध करना हो तो उसके लिए बेसिकली यह एक सही, आ, आ, बेसिकली जो है एग्जाम्पल हो सकता है। ठीक है, तो इस रिवर के, अ, इस लेक के अंदर से बेसिकली जो है पानी का ज्यादा अत्यधिक बहाव होने के कारण तीस्ता नदी का जो है पानी उफान के ऊपर रहा और इसके लेफ्ट और राइट बैंक दोनों के ऊपर ही बेसिकली इनंडेशन देखने को मिला। तो आपकी लाइफ हो, प्रॉपर्टी हो, कम्युनिकेशन हो, यातायात हो, हर चीज बेसिकली जो है वहां पे जनमानस प्रभावित रहा है। सिक्किम में हाल ही में ग्लॉफ इवेंट देखने को मिला। ग्लॉफ क्या है आई गेस आपको समझ में आया होगा। जलवायु परिवर्तन से बेसिकली इसको जोड़ते हुए देखा जा रहा है और पूरे हिमालयन रीजन में ही बेसिकली जो है इसकी आवृत्ति, इसकी कहीं न कहीं जो है वापस होने की संभावनाएं जताई जा रही है। यह तो सिक्किम मात्र शुरुआत भी हो सकता है, आने वाले समय में यह और अन्य एरिया जहां पे ग्लेशियल लेक्स देखने को मिलती हैं वहां ऐसी स्टडीज देखने को मिल सकती है। एक नेचर के अंदर एक स्टडी पब्लिश की गई जिसमें बताया गया कि लगभग 90 मिलियन लोग जो हैं 30 देशों में जो है आपके पास में वह इन ग्लेशियल लेक्स के बेसिन्स में रहते हैं। ग्लेशियल लेक्स के बेसिन का क्या मतलब हुआ कि सर यहां ऊपर कहीं ग्लेशियल की लेक है और इसके बेसिन क्षेत्र में, इसके जलग्रहण क्षेत्र में बेसिकली जो है आबादी रहती है। अब सर इस आबादी का बेसिकली अगर देखा जाए पूरा रहन और सहन किस पे डिपेंड करता है कि ये ग्लेशियल लेक फटे ना, इसका आउटबर्स्ट ना हो, इसमें बाढ़ ना आ जाए। अगर कोई प्राकृतिक और अप्राकृतिक कारणवश या जलवायु जनित कारणों से यह ग्लेशियल लेक्स आउटबर्स्ट होती हैं, फ्लड आती हैं, तो it is bound to happen कि यह जो 90 मिलियन लोग हैं, एक मिलियन में 10 लाख होते हैं, तो 90 मिलियन का क्या मतलब हो गया, 9 करोड़ लोग, 10 करोड़, अ, 10 मिलियन मतलब 1 करोड़, तो 90 मिलियन बराबर नौ करोड़। तो सर ये नौ करोड़ लोग बेसिकली जो हैं ये मान के चलिए लगभग मौत के मुहाने पे अपना जीवन बसर कर रहे हैं। तो एक रिस्क है आपके पास में। One six of this people live within the fifty kilometre of the glacial lakes, one kilometre, uh, and one kilometre potential of run out channels as well. तो आपके पास में बताया जा रहा है कि वन बाई सिक्स या, अ, छह में से एक आदमी जो है, या मतलब नौ करोड़ लोगों में से एक बटा छह अगर आपके पास में कर दिया जाए, है ना, तो लगभग आपके पास में एक करोड़ लोग। तो सर यह जो लोग हैं आपके पास में, they are living just well within the fifty kilometre of this glacial lake. और सर ये माउंटेनियस रीजन में बहुत ही खतरनाक है, एक हजार्ड है, और ये खतरे अक्सर बड़े पैमाने पे होंगे और एक घटना के कारण दूसरी घटना होगी। अच्छा, ग्लेशियल लेक फटेगी तो क्या होगा? सपोज यहाँ पे ऊपर ग्लेशियर का पानी जमा था पहाड़ी के ऊपर, वहाँ से अगर ग्लेशियल, अ, लेक में फ्लड कॉज हुआ, वहाँ पे आउटबर्स्ट कॉज हुआ, तो नीचे वाले एरिया में क्या हुआ? फ्लड्स इकट्ठा हो गया आपके पास में। This area, area is entirely flooded, बाढ़ आ गई। और क्या होगा आसपास के एरिया में? क्या होगा? भूस्खलन, भूस्खलन देखने को मिल रहा है, लैंडस्लाइड देखने को मिल रही है, राइट। और क्या हो सकता है आपके पास में? एंटायर रीजन जो है वह जियोलॉजिकली, भौगोलिक रूप से क्या हो सकता है? वीक हो सकता है, वीक हो सकता है, सॉइल इरोजन हो जाएगा यहाँ पे खतरनाक तरीके से, है ना। सो सॉइल क्रीपिंग देखने को मिल सकता है। सो सर इवेंट तो एक हुआ, ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट हुआ, अब उसके कारण कई कैस्केडिंग इफेक्ट हो सकते हैं। कैस्केडिंग मतलब एक के कारण दूसरा, दूसरे के कारण तीसरा, तीसरे के कारण चौथा, इस तरीके से बेसिकली जो हजार्ड्स हैं जो आपके पास में ये खतरे दूसरे खतरों को भी, दूसरी घटनाओं को भी ट्रिगर करते। तो भारी वर्षा से बेसिकली क्या हो सकता है? भूस्खलन भी हो सकता है। परिणाम स्वरूप क्या हो सकता है? अब ज्यादा बारिश होगी आपके पास कारण, तो जो झील, जो ग्लेशियर आपके पास में पानी इकट्ठा हो रहा था वो कहीं पर्वतों के बीच में आपके पास में कोई मिट्टी के अवरोध के कारण, रॉक्स के अवरोध के कारण रुका हुआ तो उसके पीछे, पर जैसे ही आपके पास में यहाँ पे क्या होती हैं, अधिक अत्यधिक बारिश के कारण ये जो मिट्टी है वह भूस्खलन होकर के नीचे की तरफ आ जाती, तो पीछे का पानी क्या करेगा? ऐसे सोचिए कि बाँध की दीवार टूट गई हो, है ना, अगर आपके डैम की वॉल ब्रेक हो जाए क्या होगा? पानी बहेगा अनकंट्रोल्ड फैशन में। तो होने को तो शुरुआत किससे हुई थी कि सर अत्यधिक बारिश हुई, बारिश से क्या हुआ कि सर भूस्खलन हुआ, लैंडस्लाइड हुई, और लैंडस्लाइड से क्या हुआ कि सर ग्लॉफ इवेंट हुआ। तो सर क्लाइमेट चेंज के कारण अतिवृष्टि, अत्यधिक बारिश से हुआ लैंडस्लाइड, भूस्खलन से हुआ ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड। सोचने को देखो किस तरीके से एक डिजास्टर दूसरे से और दूसरी तीसरे से लिंक्ड है सर आपके पास में, और वहाँ फ्लैश फ्लड्स देखने को मिले, है ना। Predicting and managing this chain events is challenging. तो आप ना ही तो बारिश को रोक सकते हो, लैंडस्लाइड हो रहा है, पूरा पहाड़ के ऊपर बेसिकली भूस्खलन हो रहा है, कितना रोक पाओगे कम समय के अंदर, बहुत ही मुश्किल होगा। अच्छा, उसके बाद में अगर कोई फ्लैश फ्लड्स या ग्लॉफ जैसे इवेंट हो गए, ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड, ये ऐसे इवेंट आ गए आपके पास में, तो इनकी ना ही तो हम भविष्यवाणी कर सकते हैं और ना ही इनका प्रबंधन कर सकते हैं। तो सर इनको हम मिटिगेट कैसे करें? How can we overcome और how can we mitigate these things, ठीक है। तो अभी यहाँ पे ट्रेल ऑफ डिस्ट्रक्शन देखने को मिला कि ग्लेशियर बस्ट हुआ रानी विलेज चमोली गढ़वाल के अंदर हिमालय में, है ना। तो इसके कारण कहीं ना कहीं एंटी, एनटीपीसी तपोवन जो है उसका हाइड्रो पावर जो है वह डैमेज हुआ आपके पास में। सेवरल ब्रिज कहीं खराब हो गए आपके पास में, पुल खराब हो गए, बह के चले गए, गाँव बर्बाद हो गए। फिर आपके पास में swollen Dhauli Ganga flows in the Vishnu Prayag. फिर आपके पास में इससे आगे थर्ड इवेंट है the river Alaknanda at the point washes away the under construction Tapovan Vishnunag hydro power project, है ना। तो जो आपके पास में पावर प्रोजेक्ट बन रहा था तो धौली गंगा में इतना पानी उफान पे था कि वो अपने आसपास में जो जल विद्युत परियोजना का निर्माण चल रहा था पूरे का पूरा बहा के लेके करोड़ों रुपए गए पानी के साथ। The stream now reaches the Srinagar, और जैसे ही वो श्रीनगर पहुँचती हैं, आपके पास में देवप्रयाग के यहाँ पे बात होती है, हरिद्वार की बात होती है, ऋषिकेश की बात होती है, तो इस टोटल एरिया के अंदर आप देखेंगे कि सर ग्लेशियल बर्स्ट तो हुआ है आपके चमोली में और उसका प्रभाव आपको ऋषिकेश और हरिद्वार तक भी आर्थिक हो या आपके एनवायरमेंटल हो, पर्यावरण रूप से देखने को मिलता रहता है सर आपके पास में। सो, हम किसका वेट कर रहे हैं? Waiting to happen, what was the trigger? तो यहाँ पे साउथ लोनाक ग्लेशियर जो है that continued to retreat amid global warming by another 400 metre between 2008 to 9, the lakes only grew. तो सर ये ग्लेशियल लेक्स क्या होता है? जनरली ग्लेशियर क्या होता है? नद, हिमनद इसको कहते हैं। क्या कहते हैं? हिमनद। के सर पानी जो है वह आइस फॉर्मेट में, वह बर्फ की फॉर्मेट में। अब जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज होगा तो सर यहाँ पे जो बर्फ है, आइस है, वह पिघलेगी, वह पानी के फॉर्मेट में आ रहा है। ये पानी ही तो बेसिकली इकट्ठा होकर के क्या बना देगा? ग्लेशियल लेक्स बना देगा। और यह ग्लेशियल लेक्स का पानी इतनी ज्यादा मात्रा में इकट्ठा होता है कि सर अपने आप में ही यह एक बाँध से कम नहीं है, है ना। और जब जब ग्लॉफ इवेंट हुए हैं, ये डिजास्टर टू हैपन है, तो पहाड़ों के ऊपर ग्लेशियर्स का पानी क्लाइमेट चेंज से मेल्ट होता रहता है, है ना। और अगर ऐसा कुछ भी हुआ, लैंडस्लाइड, एवलांच, अर्थक्वेक, तो डेफिनेटली यह ग्लॉफ फटने वाले हैं, है ना। तो आपके पास में पहला फील्ड एक्सपीडिशन ग्लेशियल लेक्स पे 2014 में किया गया, फिर 2016 तक उसका रिजल्ट आता है, है ना, कि किस तरीके से हम यहाँ पे जो लेक का पानी है इसको कम करें, है ना, हम पाइपलाइन को इंस्टॉल करें, किस तरीके से अर्ली वार्निंग सिस्टम बना दिया जाए कि सर कौन सा सेफ लेवल है और कहाँ पहुँचने के बाद में अनसेफ होगा ग्लेशियल लेक्स का पानी। तो सेंट्रल वाटर कमीशन ने बेसिकली एक एडवाइजरी भी बनाई साउथ लोहांग ग्लेशियर के लिए। तो अब बेसिकली प्रश्न क्या आ सकता है, where is South Lohang glacier located? South Lohang glacier जो है आपके पास में कहाँ लोकेटेड है दोस्तों? यह आपके नेपाल और सिक्किम बॉर्डर के ऊपर, ने-, नेपाल, सिक्किम और तिब्बत, मतलब तिब्बत चाइना, तो इनके ट्राई जंक्शन पे जो क्षेत्र आपको देखने को मिल रहा है वहां पे हुआ है दक्षिण लोहांग हिमनद। वहां पे बेसिकली जो उस हिमनद के पानी के पिघलने से जो झील बनी, जो लेक बनी, उस लेक का बेसिकली जो है एक तरीके से लैंडस्लाइड के कारण पानी नीचे की तरफ बहुत ज्यादा मात्रा में बह गया और उसके कारण फ्लैश फ्लड्स आ गए, पूरा एरिया बह के चला गया, ठीक है ना। तो हिमालयन रीजन के अंदर काफी प्राकृतिक, अ, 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 ह्यूमन इंड्यूस्ड हजार्ड्स आती रहती है। इसकी कहीं ना कहीं हमें मॉनिटरिंग मिटिगेशन लेके आना चाहिए। हम कैसे मॉनिटर करें, कैसे एस्टिमेट करें कि कितनी रिस्क हो सकती है इन सब के साथ में, है ना। तो आपके पास में ग्लेशियल मेल्टिंग की अगर बात की जाए तो ग्लेशियर्स भी धीरे-धीरे पिघल रहे हैं, ये भी अपने आप में एक चुनौती है। समय के साथ में अलग-अलग समय में अलग-अलग ऋतुओं के अंदर ग्लेशियर्स के पिघलने की दर अलग रहती है। तो कैसे हम नेशनल रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट्स को या रिमोट सेंसिंग सेंटर्स को यूज करके ग्लेशियल लेक्स की एटलस बेसिकली जो देखते हैं, उसमें बताया जाता है कि हमारी सिंधु नदी, गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी है, इनके बेसिन एरिया दे होस्ट 28,000 ग्लेशियल लेक्स। तो इन तीन नदियों के अंदर ही 28,000 ग्लेशियल हिमनद की झीलें हैं दोस्तों, है ना। और यह झीलें लगभग आपके पास में 0.25 हेक्टेयर से ज्यादा है, है ना। और ये 5 देशों में फैली हुई है और 27% ये बेसिकली जो है वो भारत के अंदर है। तो सोचिए 28,000 का 1/5 है ना, 1/3, लगभग 10,000 झीलें ऐसी भारत में, उनमें से एक झील फट गई तो पूरी के पूरे सिक्किम की हालत, तीस्ता नदी की हालत खराब हो गई। सोचिए ऐसी हजारों ग्लेशियल लेक्स हैं, अगर अर्थक्वेक आया, एवलांच आया, अगर आपके पास में कहीं से भी लैंडस्लाइड होती है, तो ये 10,000 झीलों का क्या होगा? तो जियोटेक्निकल सॉल्यूशन क्या हो सकता है इसके पीछे, किस तरीके से हम इन ग्लॉफ को विश्व भर में जियो तकनीकी समाधान, अ, अ, कर सकते हैं, है ना। कि सर सबसे पहले बेसिकली हमको इंप्लीमेंट करना चाहिए हाई एल्टीट्यूड एरिया में, वह एरिया जो 5000 मीटर से ऊपर है, जहां पे, अ, अ, कोई भी इनएक्सेसिबिलिटी नहीं, इक्विपमेंट ट्रांसपोर्ट नहीं हो सकते, है ना, जहां पे कहीं इनके स्ट्रांग है हवाएं भी, पावर सप्लाई भी पॉसिबल नहीं है। तो सर वहां हम क्या कर सकते हैं कि सर आज की तारीख के अंदर जो आपके पास में लेक्स है, उन लेक्स को आप ज्यादा से ज्यादा बेसिकली प्रोटेक्शन देने की कोशिश करें, ठीक है। और कोशिश करें कि आपके पास में जैसे लगातार जो ये आइस, अ, अ, जो पिघलता जा रहा है, ग्लेशियर्स पिघलते जा रहे हैं, है ना, तो उन रिट्रीटिंग ग्लेशियर्स को, उन लेक्स को आप मैन मेड या नेचुरल बैरियर्स क्रिएट करते हुए उस पानी को पाइपलाइन से धीरे-धीरे निकालते हुए चलें, ठीक है। सो इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है? अगर आपको सॉल्यूशन लिखना होगा तो क्या लिखेंगे आप? यहाँ पे जियो टेक्निकल सॉल्यूशंस लगाने वाले, ऐसे सॉल्यूशंस जो आपके जियोलॉजिकल हो, और तकनीकी हो, ठीक है ना, ये याद रख सकते हैं, यह याद रख सकते हैं, this can be a solution. So downstream hill communities के साथ में काम करना, मोस्ट सिग्निफिकेंट कौन होगा, जो पहाड़ के नीचे रह रहा होगा वही बेसिकली कस्बा, वही बेसिकली टाउन, वही गाँव बेसिकली प्रभावित होगा आपके पास में, है ना। Who have a very short lead time to respond, क्योंकि सर ग्लॉफ आएगा विद इन दो पाँच मिनट में पूरा गाँव साफ हो जाएगा, ठीक है ना। पाँच मिनट मतलब सोचिए ये एडिटोरियल पढ़ते पढ़ते दो गाँव दस गाँव बेसिकली बह के निकल जाएँगे, तो इतना खतरनाक स्पीड से फ्लैश फ्लड्स आती है। तो ऐसे इवेंट्स में बेसिकली लाइफ, प्रॉपर्टी, लाइवलीहुड भी खत्म हो जाती है लोगों की लैंडस्केप आने के कारण। तो इंटरव्यूज जो लोगों के वहाँ किए गए कम्युनिटीज के, उन्हें तो पता ही नहीं था कि सर लेक पिघल रही है, लेक धीरे धीरे जो है उसका स्लोप शिफ्ट हो रहा है, लैंडस्लाइड हो सकता है, है ना, बारिश ज़्यादा होने के कारण क्या होगा, हाइड्रोमेट्रोलॉजिकल रीजन क्या है, जियोफिजिकल हजार्ड्स क्या है। तो they had no not much idea about it. तो डिजास्टर और क्लाइमेट स्ट्रेटेजी जब भी हम बनाते हैं उनमें कहीं ना कहीं आपके पास में गवर्नमेंट की जो भी नीतियां हैं, पॉलिसीज हैं, गवर्नमेंट की जो प्रैक्टिसेस हैं, है ना, and in the form of the private investment ज्यादा रहती है, while matching the development needs to mount, uh, uh, needs of the mountain community. तो सर यहाँ पे आपके पास में पहाड़ कम्युनिटी की विकास की आवश्यकताओं को मिलाते हुए आपदा और जलवायु सा-, जो सामरिकता सिद्धांतों को सरकारी नीति और प्रैक्टिस के रूप में निजी, अ, निवेशन के रूप में अंशतः मिलाया जाना चाहिए। गवर्नमेंट डेवलप भी करे बट कहीं ना कहीं वेलफेयर भी सोचे इन लोगों की, भविष्य में जान है तो जहान है। इस पे काम करने वाली है मॉनिटरिंग के लिए national disaster management authority NDMA, जो हाई एल्टीट्यूड में ग्लेशियल लेक्स को सिक्किम वाले और अन्य हिमालयन क्षेत्र में मॉनिटर करने के लिए इक्विपमेंट्स इंस्टॉल करेगी, है ना। वो कहीं न कहीं वेदर डाटा को ट्रांसमिट करेगी, वो वार्निंग सिस्टम जारी करेगा आपके पास में। तो जो इक्विपमेंट है साउथ लुहांस्क में वह कहीं ना कहीं ट्रांसमिशन उनका फेल हो गया। सर एनडीएमए ने, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने यहाँ पे भी कुछ इक्विपमेंट्स इंस्टॉल किए थे, पर these equipments stopped working. What was possible reason, यह बेसिकली पता करना होगा, क्योंकि अगर यहाँ पे जो इक्विपमेंट साउथ लुहांस्क रीजन के अंदर जो सेंसर्स लगाए गए थे, अगर वो डेटा है ना, कौन सा डेटा आपके पास में, वेदर का डेटा आपके पास में, पानी का डेटा आपके पास में, प्रॉपर अगर यहाँ पे जारी कर देते तो वार्निंग जारी की जा सकती थी एक दो दिन पहले, पर सर ऐसा कुछ नहीं हुआ आपके पास में। But the equipment at Shako Cho continues to transmit data, Shako Cho जो कि काफी नीचे है इससे, लुहांस्क से। तो monitoring equipment reported the exceptionally warm temperature for the Himalayan glaciers in a few leading up to the GLOF. तो सर वहां काफी उच्च तापमान बेसिकली जो है नोट किया गया। ज्यादा तापमान के कारण ग्लेशियर्स एबनॉर्मल रेट से पिघले, एबनॉर्मल रेट से बेसिकली पिघलता हुआ पानी झील में आया, लैंडस्लाइड क्लॉज हुई और वहां पे बाढ़ जैसी परिस्थिति पैदा हो जाती। तो अब यहाँ पे क्या करना होगा कि सर हमें कहीं ना कहीं जो है एक इंटीग्रेटेड अप्रोच रखनी होगी, हमें यहाँ पे एकीकृत और बहुवैज्ञानिक प्रयासों की आवश्यकता है। नेशनल रिमोट सेंसिंग सेंटर्स की जो एटलस दी गई है वो हाई रेजोल्यूशन डेटा किस तरीके से हम रिमोट सैटेलाइट्स के माध्यम से बेसिकली मॉनिटर करें कि यहाँ पे ग्लेशियर्स की दिशा क्या है, उनका स्लोप चेंज कैसे हो रहा है, वो किस दर से पिघल रहे हैं। सेंट्रल वाटर कमीशन जो है हाइड्रोडायनामिक असेसमेंट करे कि कौन सी लेक ज़्यादा रिस्क पे है, है ना, उनका वाटर फ्लो कैसे चल रहा है, वो किस ऊंचाई पे हैं, भविष्य में अगर बाढ़ आती है तो साइमुलेशन क्या होगा, है ना, उनका रूट क्या रहने वाला है, तो उसके डिजिटल मॉडल्स जो है सेंट्रल वाटर कमीशन को बनाने चाहिए। और एक नेशनल गाइड होना चाहिए एनडीएमए को, जो basically which gives the state the technical overview of the hazard. तो एनडीएमए जो है वह आपके पास में केंद्रीय जल आयोग के बाद में कहीं के एनडीए में जो है राष्ट्रीय मार्गदर्शिका में राज्यों को खतरे और जोखिम के जोनीकरण की तकनीक का अवलोकन देती है और यहाँ पे मॉनिटरिंग जोखिम को कम करने के लिए बेसिकली रणनीतियों का सुझाव दिया जाता है। सो, किस तरीके से हम कॉम्प्रिहेंसिव वे में ग्लॉफ से रिलेटेड जो रिस्क है उसको रिड्यूस करें। In the final stage is final approval and will establish monitoring end to end information system and the high risk glacial lake, है ना। तो सर आप ज्यादा से ज्यादा मॉनिटर रखें और इंफॉर्मेशन आपके पास में है तो आप सही समय पे सही निर्णय ले पाएंगे। आप, आप ना ही बेसिकली जान बचा पाएंगे, पर यहाँ पे जो माल है, प्रॉपर्टी है, उसको भी कहीं ना कहीं जो है, आ, आ, वो भी सेव कर पाएंगे। तो आपकी लाइफ एंड प्रॉपर्टी दोनों को आप सेव करने की कोशिश करें। गवर्नमेंट के काफ़ी साइंटिफिक और इंस्टीट्यूशनल इंपैक्ट भी हैं कि सर वो काफ़ी रिसोर्सेज, कैपेबिलिटीज जो है डिजास्टर रिस्क रिडक्शन के लिए लगा रही हैं कि किस तरीके से हम जो आपदा जोखिम को जो है उनका कम किया जाए, उसके लिए काफ़ी संसाधन और क्षमताएं सरकार बेसिकली जो है पूरी एनर्जी से लगा रही है। उपयुक्त यहाँ पे एक सिनर्जी या फिर समरसता बेसिकली बनाने के लिए आपके पास में created to approve the harmonies but should be enhanced to give the more meaningful to the penetration of reduced loss and the damage, bringing the stability to the life of mountain communities as well, right? तो यह सारी चीजें आपको याद रखनी है। This all things has to be remembered carefully कि हम आने वाले समय में ओलंपिक गेम्स को बेसिकली है ना अगले दशक 2036 में होस्ट करना चाहते हैं, मेजबानी करना चाहते हैं, है ना। और यहाँ पे जो ओपनिंग सेरेमनी हुई थी 141वीं इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की सेशन की जो मुंबई में हुई थी, उसमें उन्होंने October 14 को बेसिकली यह चीज बोली है कि सर हम करना चाहते हैं। सो, इंडिया ने भी कहीं कहीं इंटरेस्ट जारी जाहिर किया है कि वो होस्ट करना चाहेगा यूथ ओलंपिक्स को 2029 के अंदर, है ना। Although event is initially scheduled for 2030। तो देखते हैं सर ओलंपिक्स के अंदर बेसिकली आपको पता होना चाहिए विश्व का सबसे बड़ा जो है एथलेटिक्स कंपटीशन बेसिकली उसके रूप में देखा जाता है। अभी हाल ही 15 से 17 October तक बेसिकली क्या चला है आपका, इसका 141वां ओलंपिक्स कमेटी का, अ, सेशन चला। इसमें प्रधानमंत्री मोदी जी भी हैं और यहाँ पे कमेटी के अध्यक्ष महोदय भी थे। और मोदी जी ने बेसिकली कहा कि हम 2036 का सेशन जो है ओलंपिक्स का भारत में उसकी मेजबानी प्रस्तुत करना चाहते हैं। तो यहाँ पे In the past, cities submitted letter of the interest through their National Olympics Committee to the IOC to initiate the host selection process. तो यहाँ पे बिडिंग होती है, cities completed the questionnaire and underwent the evaluation of the IOC. तो काफी उनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं।
है ना, अलग-अलग खेल से रिलेटेड, सुरक्षा से रिलेटेड, प्रबंधन से रिलेटेड, हर एक चीज से रिलेटेड, और हर सिटी को उसका आंसर सबमिट करना पड़ता है, है ना। और जिसका आंसर सबसे सही होता है उसका प्रॉपर इवैल्यूएशन होता है, और उस इवैल्यूएशन के बाद में, उस मूल्यांकन के, प्रभावी मूल्यांकन के बाद में बेसिकली आईओसी तय करती है। एक प्रॉपर इंस्पेक्शन होता है, कहाँ पे बेसिकली करा रहे हैं, फाइनल डिसीजन होता है आपके पास में। It was made 7 years in advance. तो सोचने की कोशिश कीजिएगा कि 2036 में कोई इवेंट होने वाला है, यह माइनस सात साल लगभग आपके पास में 2029 में ही तय हो जाएगा कि सर ये 2036 का इवेंट कब होगा। तो सोचने की कोशिश करो सर, आपके पास में कितना एडवांस में चलता चलना होता होगा आपके पास में, इतने पहले से आपको प्रिपेयर करनी होती है। तो यहाँ पे एक नया प्रोसेस है जो फ्लेक्सिबल हो, सस्टेनेबल हो, कॉस्ट इफेक्टिव हो। तो 7 year rule for the host selection was abolished. आज की तारीख में बेसिकली इसको हटा दिया गया है। अभी दो स्टेज है आपके पास में, है ना, जिसमें कंटिन्यूस डायलॉग और टारगेटेड डायलॉग दो चीजें होती है आपके पास में, है ना। निरंतर संवाद में बेसिकली कंटिन्यूस डायलॉग में क्या होता है कि जहां पे डिस्कशन होगा कि फ्यूचर जो होस्ट कमीशन होंगे, क्या वह पार्टीज एक्सप्लोर करना चाहेगी कि क्या विजन है, देश क्यों कराना चाह रहा है वहां पे खेल, पर्पस क्या है, लीगेसी क्या है खेल की, उनके ऊपर डिस्कशन होगा। कोई फिक्स डेडलाइन नहीं है। पोटेंशियल होस्ट जो हैं, है ना, they are encourage to work out their own templates, है ना। अब यहाँ पे टारगेटेड डायलॉग में क्या होगा, it is more determined phase, जहां पे not expected to exceed the 12 months. तो आपके पास में 12 महीने के अंदर अंदर डिस्कशन होगा आईओसी का, एग्जीक्यूटिव बोर्ड का, और वो फाइनल कर देंगे कि होस्ट मस्ट प्रोवाइड गारंटी कि सर वो मैदान देगा, इंफ्रास्ट्रक्चर देगा, वो रहने की जगह एकोमोडेशन देगा, वो सुरक्षा सिक्योरिटी देगा, वो पब्लिक सर्विसेज भी देगा। अगर वो चारों चीजें दे रहा है तो एग्जीक्यूटिव बोर्ड रिकमेंड करता है कि क्या एक देश करेगा, सिंगल होस्ट करेगा, या फिर वो कहीं न कहीं 2 से 3 छोटे-छोटे देशों में कराना चाहे। तो मल्टीपल कैंडिडेट्स भी हो सकते हैं आपके लिए, है ना, for the election by the IOC members. ये सारी चीजें डिपेंड करती है उसके ऊपर। तो काफी एक अच्छी खासी कॉस्ट आती है। India openly declare the willingness to host 2030 edition of the Olympics games and looks to cost of the games as they become bigger and better each year. अगर आप यहाँ पे देखने की कोशिश करें, ओलंपिक्स हर 4 साल से हो रहा है, है ना। बार्सिलोना 92, 96, एटलांटा, सिडनी 2000, एथेंस 2004, बीजिंग 2008, लंदन 2012, रियो 2016, टोक्यो 2024। और अब बेसिकली हम किसकी बात कर रहे हैं, 2024, 2028, 2032 भी नहीं, हम 2036 की बात कर रहे हैं। Modi ji is striking over here कि सर हम 2036 के लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हैं। तो आप सोचिए सर, पूरा खेल लगभग कित-, कहां तक पहुंच रहा है? पूरा खेल लगभग 15 बिलियन डॉलर का खर्चा है। 1 बिलियन डॉलर लगभग आपके पास में 8,000 करोड़ रुपए, 8,000 करोड़ रुपए, 15 लगभग कितना हो गया आपके पास में, एक सौ बीस हजार करोड़ रुपए, मतलब एक लाख बीस हजार करोड़। तो आप सोचने की कोशिश कीजिए, अच्छा खासा अमाउंट है, है ना। तो यहाँ पे इसमें से लगभग आपके पास में टिकट की कॉस्ट भी आएगी, ओलंपिक्स गेम्स के वेन्यूज की भी कॉस्ट आएगी, टूर्नामेंट के ऑपरेशंस, है ना, पोस्ट में उनकी कॉस्ट भी आएगी आपके पास में, काफी सारी चीजें इसमें समेकित की जा चुकी है, है ना। तो लगभग 15.4 बिलियन के अंदर लास्ट टोक्यो ओलंपिक्स जो है वो कंडक्ट हो पाया था, है ना। हाईएस्ट बेसिकली जो है कॉस्ट वही गई है 15, उससे पहले लंदन की गई थी, है ना। तो रियो की कॉस्ट कम गई थी, इवन बीजिंग की कॉस्ट तो मात्र 6.8 बिलियन ही गई थी, एथेंस में हुआ था उसकी कॉस्ट मात्र 3 बिलियन ही रही थी ओलंपिक्स की। एवरेज कॉस्ट अगर हम देखें ओलंपिक्स को कंडक्ट कराना है तो 9 बिलियन का खर्चा है। अब किस देश के पास में 9 बिलियन डॉलर पड़े हैं भैया? पर याद रखना इसकी एक सामरिक, इसकी एक स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है, है ना, क्योंकि इनमें से जितने भी ये देश है ना आपके पास में, ये कोई लल्लू पंजू देश नहीं है। यूरोपियन हो, वेस्टर्न पावर्स हो आपके पास में, न्यू एमर्जिंग पावर्स हो आपके पास में, वहां उनकी बात की जा रही है। क्योंकि सर आप सोच के चलिए कि लगभग पृथ्वी का ऐसा कोई कोना नहीं होगा जहां से लोग जो हैं हमारे भारत ना आए, है ना। Everyone will be basically reaching out to us, everyone will be reaching out to us, right. So host को बेसिकली एनकरेज किया जाता है to use existing and temporary venues to ensure long term sustainability, ठीक है ना। तो उनको डेवलपमेंट प्लान्स होते हैं, लॉन्ग टर्म्स जस्टिफिकेशन होना चाहिए। तो all future of the Olympic Games must adhere to the IOC climate positive commitments, ठीक है। तो यहाँ पे कहीं कहीं इंटरेस्ट जाहिर किया है 2036 के लिए भारत ने। भारत के अलावा और भी देश है, मैक्सिको, इंडोनेशिया, टर्की, पोलैंड, इन लोगों ने भी जाहिर किया कि हम भी करना चाहते हैं। पोटेंशियल बीडर्स में Egypt, Seoul, China, Qatar, Hungary, Italy, Denmark, Canada, Germany भी है, है ना। लगभग ये भी कहेंगे कि सर हमारे यहाँ ओलंपिक्स। और कतर जो है in addition to hosting the FIFA World Cup 2022 में, है ना, इस शेड्यूल टू होस्ट 2030 का एशियन गेम्स एज वेल। तो Egypt and Indonesia would be the first African and South East Asian nations to host Olympics if they win this bid. तो आज तक इंडोनेशिया और इजिप्ट में नहीं हुआ, पहली बार अगर आपके पास में कोई साउथ ईस्ट एशियन नेशन होगा जहां पे अगर अफ्रीकन नेशन होगा, अगर इजिप्ट में हुआ या इंडोनेशिया में हुआ तो। तो इंडिया ने कई बार होस्ट किया है सिंगल स्पोर्ट कंपटीशन को, मल्टी डिसिप्लिन इंटरनेशनल इवेंट्स को, ठीक है ना। पर आपके पास में याद रखना, but the last significant event was in the Commonwealth, है ना, कांग्रेस के टाइम हुआ था, यूपीए के टाइम, यूपीए टू के टाइम कॉमनवेल्थ गेम्स 2010 में हुआ था। तो सिग्निफिकेंट इवेंट तो सर लास्ट 2010 में हुआ है, फिर पिछले 13 साल से तो कोई इवेंट हुआ नहीं है भारत में जो बड़ा वैश्विक खेल के मुकाबले के ऊपर बात हो। अब हम सिम कार्ड की बात करते हैं कि सिम कार्ड कैसे काम करते हैं। साइंस, जीएस थ्री, टेक्नोलॉजी के अंदर बेसिकली इसको पढ़ने वाले हैं। देखिए हम बात करते हैं 2021 की।
There were more than 14 billion cellular devices. कितनी आपके पास में? लगभग 14 बिलियन, 14 अरब के करीब जो है आपके पास में फोन पूरे विश्व के अंदर थे उस वक्त, ठीक है ना। And though there were only 7 billion people, तो दुनिया की आबादी 7 बिलियन, ठीक है ना, और लगभग हर आदमी दो फोन यूज करता हुआ, तो सर लगभग बताया जाता है सर 14 बिलियन के करीब फोन डिवाइसेस। और सर बड़े बुजुर्ग घर में छोटे होते हैं जो बच्चे, वो लोग ज्यादा फोन यूज भी नहीं करते, तो सर इतना कौन यूज कर रहा है? देखिए सर डिवाइसेस कितनी, और हर डिवाइस विदाउट सिम कार्ड चल सकती है क्या? विदाउट सिम कार्ड चल सकती है क्या? नो सर। तो यहाँ पे आपके पास में the ubiquity of this devices but specially smartphones has come to the define the contemporary era together the climate change, antimicrobial resistance and the war. तो आपके पास में विशेष रूप से स्मार्टफोन जो जलवायु परिवर्तन, रोगाणुरोधी प्रतिरोध और युद्ध के साथ साथ समकालीन युग को परिभाषित करने के लिए आगे आया है। तो स्मार्टफोन भी अपने आप में एक नई चुनौती के रूप में सामने आया। और ये जो सिम कार्ड है इसको कई बार बेट की तरह भी यूज किया जाता है। आपकी सारी इंफॉर्मेशन इसमें, एवरी इंफॉर्मेशन है ना। आप सोच रहे होंगे कि सर मैं कहीं पे गया, मैं कहीं पे अब कुछ बोल रहा हूं, मैं कहीं पे उपस्थित हूं, मैं किसी से बात कर रहा हूं, कोई टेक्स्ट है, कॉल पे, everything is recorded, everything is facilitated by the SIM card. SIM card की फुल फॉर्म क्या है? सब्सक्राइबर आइडेंटिफिकेशन मॉड्यूल। क्या है? सब्सक्राइबर आइडेंटिफिकेशन मॉड्यूल। क्या होता है इसमें? एक इंटीग्रेटेड सर्किट है, है ना, या एक माइक्रोचिप है आपके पास में जो सेल्यूलर नेटवर्क में एक सब्सक्राइबर को आइडेंटिफाई करता है, ठीक है ना। तो सिम कार्ड कहीं ना कहीं एक आपके पास में इसके अंदर एसेंशियल डेटा होता है, जैसे I M S I number भी होता है जिसको हम इंटरनेशनल मोबाइल सब्सक्राइबर आइडेंटिटी कहते हैं। पूरे विश्व में सबसे यूनिक ये नंबर होता है, इससे यूनिक और कोई नंबर नहीं होता, अल्फा न्यूमेरिक नंबर होता है आपके पास में। बाकी नेटवर्क रिलेटेड इंफॉर्मेशन भी सिम कार्ड में होता है आपके पास में, है ना। तो यह एक तरीके से ये मान लो कि सिम कार्ड एक तरह का इंडिविजुअल आईडी कार्ड है सेल्यूलर नेटवर्क के ऊपर। सेल्यूलर नेटवर्क मतलब आपके पास में एक टेलीफोन टावर है, है ना, एक टेलीफोन टावर है आपके पास में। तो उस टावर के क्षेत्र के अंदर, उस टावर के क्षेत्र के अंदर सपोज कोई एक फोन है, कोई दूसरा फोन है, कोई चौथा, पांचवा, सातवां फोन है, तो हर फोन का बेसिकली क्या होगा, अलग अलग कनेक्शन होगा, जो कि आपके पास में रिसीविंग और सेंडिंग जो डेटा हो, मैसेज हो, इंटरनेट हो, कॉल हो, वो उसी टावर से होने वाला है। तो ये एक इंडिविजुअल आपके पास में आइडेंटिफिकेशन होगा, इंडिविजुअल का कहीं के सेल्यूलर नेटवर्क पे आईडी प्रस्तुत करने का काम करेगा। आईडी मतलब आइडेंटिफिकेशन, पहचान। So they are essential for the mobile phones to connect the network following the GSM standard, ठीक है ना। तो SIM card contain the unique authentication key, है ना, इनके पास भी एक ऑथेंटिकेशन की होती है, तो सिक्योर नेटवर्क एक्सेस इसी से कर पाते हैं आपके पास में। लास्ट में आपके पास में यहाँ पे बेसिकली चिप होती है, है ना, ऊपर आपके पास में जो है इसके नीचे जो है एक्टिव चिप साइड होती है, उसके ऊपर मेटल कॉन्टैक्ट्स बेसिकली लगा दिया जाता है, जो बेसिकली हमको दिखने के अंदर दिखता है ना एकदम गोल्ड सा, है ना। तो सिम कार्ड के अंदर I S O, I E जो नंबर होते हैं वो होते हैं 7816, वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को फॉलो करते हैं। एक इंटीग्रेटेड सर्किट होता है on one side and the metal contacts on the other side. तो आईसी होता है और दूसरा होता है आपके पास में धातु का संपर्क, ठीक है ना। तो यहाँ पे डिफरेंट मेटल कॉन्टैक्ट्स पिन्स होते हैं आपके पास में। They serve the various functions including the power supply, clock access, data transmission, grounding का काम है, वो सारा यही करते हैं। तो सिम कार्ड क्या हेल्प कर, क्या करता है ये? ये फोन की आइडेंटिटी देता है सेलुलर नेटवर्क के ऊपर। तो जब भी कोई कॉल होता है तो data is signed by the key and the SIM card is sent through the network to reach the recipient. तो नेटवर्क रूट करता है कॉल को, है ना, अपनी लोकेशन को रिसिपिएंट के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पे स्मार्ट कार्ड जो भी आज की तारीख में आ रहे हैं including the SIM cards were first conceptualised in the 1960s। तो 1960 में बेसिकली ये सारी चीजें आई थी। सिम कार्ड धीरे धीरे साइज में छोटे होते गए, उनकी आर्किटेक्चर और बेहतरीन होती गई, तकनीक और एडवांस होती गई। और European telecommunication standard institute ETSI define करता है कि सर क्या-क्या स्टैंडर्ड होंगे जीएसएम नेटवर्क के लिए। तो उन्होंने सब्सिक्वेंट जनरेट किया काफी सारे नेटवर्क्स को, है ना, जिसको आगे हम थ्री जी पी पी के नाम से भी जानते हैं। With the advent of the three G network, वहां पे the term SIM card was used by the software, है ना, while the hardware become the universal integrated circuit card. तो सॉफ्टवेयर के लिए इसको सिम कार्ड कहा जाता है, सब्सक्राइबर आइडेंटिफिकेशन मॉड्यूल। जबकि हार्डवेयर के ऊपर अगर हम बात करें आपके पास में इसको यूनिवर्सल इंटीग्रेटेड सर्किट कार्ड क्या है, nothing but the integrated circuit, एक आईसी है जो कि मेटल के साथ में बेसिकली एक प्रॉपर बेसिकली उसको आइडेंटिफिकेशन देने के काम कर रही है। तो सॉफ्टवेयर बिकम यूनिवर्सल सिम, जिसको यूसिम भी बोला जाता है, जो two G, three G, four G, five G के साथ काम पर कर सके। अभी लेटेस्ट क्या हो रहा है, लेटेस्ट सर आ गई है ई सिम, इलेक्ट्रॉनिक सिम, है ना, जो परमानेंटली आपके फोन के साथ ही होता है। जैसे अभी वाले जो फोन आ रहे हैं उसमें नहीं तो बैटरी बाहर निकाल पा रहे, अभी खाली सिम निकाल पा रहे बाहर। आने वाले टाइम में क्या होगा, सिम भी बाहर नहीं निकाल पाएंगे। अंदर जो आपके पास में है प्रॉपर जो सिम का, अ, अ, जो भी आपके पास में आईसी वगैरह लगना चाहिए वो अंदर फिट होगा। अब इनको कहते हैं हम लोग ई सिम। अब आप इसके अंदर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लीजिए, आपका नाम, आपका जो आइडेंटिफिकेशन है, आपके रिलेटेड जो यूनिक इंफॉर्मेशन है, आप एयरटेल, आप, अ, अ, जो भी सब्सक्राइबर वगैरह यूज कर रहे हैं, जिसकी सर्विसेज ले रहे हैं, वहां जाएंगे, कहेंगे ई सिम दे दीजिए, तो वो आपके फोन में ही उसको जारी कर देगा। तो ई सिम क्या है, वो परमानेंटली इंस्टॉल होती मोबाइल के अंदर ही, बाहर नहीं निकाल सकते। It can be reprogrammed remotely, है ना। तो आपने बेसिकली अपने खाली मोबाइल का जिसको कोड वगैरह, I M E I number वगैरह उनको देना होता है, बाकी सारा काम वो कर लेंगे। वो किसी दूसरी जगह बैठे ही आपके नाम पे आपके फोन में जो चिप है, सिम है, ई सिम है, उसको एक्टिवेट कर देंगे।
ठीक है ना। तो ये सारी की सारी चीजें बेसिकली क्या हो रही हैं, अपग्रेड हो गई हैं धीरे धीरे, है ना। आपके three G SIM, four G SIM, five G SIM, और अब तो सब सिम ही खत्म हो गया है ना, खुल जा सिम सिम बोले ई सिम है खत्म। अब सारी चीजें क्या होगी, रिमोटली एक्सेसिबल होगी। तो ई सिम एनवायरमेंटल फ्रेंडली है, क्योंकि सर ये इस सिम को लेते टाइम याद करो हम क्या करते थे, एक कवर आता था, एनवलप आता था, बाहर फाड़ के फेंकते थे, कचरा प्लास्टिक वो, ठीक है ना। फिर ये प्लास्टिक कार्ड आता था, कचरा प्लास्टिक वो, ठीक है ना। फिर बोले सर ये भी कचरा है, इंटीग्रेटेड सिम तो खाली यही है आपके पास में, ठीक है ना। और उसके बाद में वो, वो सारी चीजें बेसिकली धीरे धीरे हमने एडवांसमेंट में कम की। अब बोले इसको भी हटा दो, इसको परमानेंटली कहाँ इंस्टॉल कर दो, फोन में इंस्टॉल कर दो, क्यों बेसिकली लेकर के घूम रहा है कोई आदमी इसको। तो ई सिम एनवायरमेंट फ्रेंडली है, एलिमिनेट करती है कोई फिजिकल सिम की, है ना। तो यहाँ पे सिक्योरिटी भी तो बढ़ेगी, क्योंकि कई बार क्या होता है पता है, ये जो सिम होती है ना, इसका डुप्लीकेशन करना बहुत आसान होता है। कई बार इंटरनेशनल लेवल पे कॉल आती है आपको, <clears throat> कई बार फेक कॉल्स आती हैं, नाम सुना होगा आपने, हाँ, आ, कौन सी मूवी थी वो, कांतारा, कांतारा नहीं है, अरे यार कौन सी मूवी थी वो जिसमें वो फेक रैकेट चलाते हैं, लोगों को साइबर ठगी करते हैं, आई गेस नेटफ्लिक्स पे हैं या अमेजॉन प्राइम पे हैं। तो उसमें बेसिकली वो इस चीज़ के बारे में बता रहे थे कि सर वो जो सिम का यूज़ करते हैं वो फेक सिम है, जो डुप्लीकेट सिम है। तो ये जो सिम वगैरह होती है ना, इसका अगर थोड़ी तरीके से जो सॉफ्टवेयर का जानकार हो इस सिम को एक्टिवेट कर सकता है। आप अपने घर पे बैठे हुए आपका फोन बेसिकली आप लोग उसके ऊपर लाइव क्लास देख रहे हैं, जेजे सर का डीएनए चल रहा है शाम को पांच बजे, पर इसी पांच से छह के बीच में बेसिकली जो है दिल्ली के एक ट्रेडर को आप ही के फोन से कॉल चला जाता है, फिरौती मांग ली जाती है दो लाख, पांच लाख, दस लाख। पुलिस आती है पकड़ते हुए, आओ आयुष भैया, आओ चौधरी जी, अनुराग जी, हाँ किससे मांगे थे? अरे भाई मैं तो क्लास ले रहा था सर, ऐसा कुछ नहीं है, तो तुम्हारे फोन से ही तो कॉल गया, ये देखो डेटा है, है ना। वो प्रॉपर चांदनी चौक का बिजनेसमैन, उसके कॉल पे तुम्हारे फोन से मैसेज गए हुए, कॉल्स गए हुए, रिकॉर्डिंग भी है। बोले सर मैं नहीं था, मेरी जबान टूट गई थी, है ना, कुछ काम नहीं आएगा। <laughs> तो यहाँ पे बेसिकली ये सारी चीजें क्या है, साइबर ठगी के अंदर भी लोग यूज कर लेते थे। तो यहाँ पे अब जब ई सिम आ जाएगी तो सर ये एक तो एनवायरमेंट के लिए फ्रेंडली है ही है, पॉल्यूशन कम होगा, दूसरा सिक्योरिटी के लिए भी आपके पास में। तो जो मैलिशियस एक्टर्स कहीं ना कहीं बेसिकली डुप्लीकेट सिम एप्लीकेशंस बना लेते थे, अब नहीं बना पाएंगे। तो some users were limited digital literacy may find e SIM setup challenging. अब पहले क्या होता था आपके पास में, फोन टूट गया, फोन गिर गया, आदमी जा रहा था साइकिल से गिर गया, आदमी जा रहा था बाइक से गिर गया, उसका फोन खराब हो गया। तो अब क्या करता वो नया फोन खरीदेगा और इधर से सिम निकाली और उस फोन में सिम डाल दी, बात खत्म। मैं कोई टेक्निकल आदमी नहीं हूं, मेरा फिर भी काम चल रहा है, ठीक है ना। पर अब सोचो सर ये फोन खत्म हो गया, अब अगर मेरे को दूसरे फोन में इसको नेटवर्क को डालना है तो क्या ये एक मिनट में किया जा सकता है? नॉट पॉसिबल। मतलब मेरे को वापस चप्पल घिसने होंगे एयरटेल के, जियो के, वहाँ ऑफिस में जाना होगा, केवाईसी कराना होगा, ई सिम को ट्रांसफर करवाना होगा, पुरानी वाली को बंद करवाना होगा, है ना, लंबा चौड़ा प्रोसेस है। तो सर जिन लोगों को कहीं ना कहीं डिजिटल साक्षरता जिनकी लिमिट है, वो कुछ उपयोगकर्ताओं के लिए ई सिम सेटअप चुनौतीपूर्ण हो सकता है शुरुआत के लिए जब जानकारी ना हो। E SIM can in theory allow network operators to track subscriber data, potentially raising the privacy concerns as well. तो ई सिम जो है आपके पास में वो सारे नेटवर्क ऑपरेटर को कहीं ना कहीं सब्सक्राइबर का डेटा ट्रैक करने की भी जानकारी देता है। सर डेटा ट्रैक कैसे, आप कहां खड़े हो जानकारी उनको हमेशा रहेगी, आपका फोन चालू है बंद है आपकी जानकारी वो कभी भी निकाल सकते हैं, क्योंकि उस सिम को फिजिकली हटाया ही नहीं जा सकता। वो सिम एक बार इलेक्ट्रॉनिकली रिमोटली आपके फोन में एक्टिवेट हो गया वो नंबर, आप चाह के भी जब तक ऑपरेटर वहां से हटाए ना उसको आप नहीं हटा सकते। मतलब सर मेरी प्राइवेसी नहीं है। आज की तारीख में मैं चार दिन के लिए बेसिकली क्या करना चाहता हूं, मैं चार दिन के लिए बेसिकली सदगुरु के कैंप में जा रहा हूं, है ना, जो कि मैं दिसंबर में जाऊंगा। तो उस वक्त बेसिकली मैं क्या करता हूं, अपनी सिम निकाली अलग जगह रख दी, अपना फोन अलग जगह रख लिया, ट्रेन की टिकट पकड़ी और निकल लिए छुक छुक करते हुए सदगुरु के यहाँ। अब बट यहां पे बेसिकली क्या होता है, अगर आपके पास में ये फोन है, मैं सिम भी इसकी चेंज नहीं कर सकता, अब इसके अंदर वो सिम हमेशा ही रहेगी। अब मेरी लोकेशन हमेशा ही बेसिकली जो है एयरटेल और जियो वालों के पास रहेगी। अच्छा मैं फोन बंद कर दूं फिर भी मेरी लोकेशन उनके पास है, क्योंकि इसकी पावर सप्लाई एनी टाइम चालू रहती है। इसमें से आप बैटरी नहीं निकाल सकते। पहले वाले फोन में बैटरी निकाल सकते थे, सिम को पावर सप्लाई बंद हो जाता था। अब बैटरी निकाल सकते हो? नहीं निकाल सकते हो, ठीक है। तो प्राइवेसी कंसर्न्स यहाँ पे सर ये चुनौतियां है। अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करेंगे कि सर पुलिस स्टेशन में जो है डीएनए और फेशियल रिकॉग्निशन सिस्टम लगाया जाना है। देखिए मैंने आपको क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन एक्ट पढ़ाया था कि क्या है criminal procedure identification act, CPIA. इसके अंतर्गत बेसिकली जो 2022 में जो कानून पास हुआ है पार्लियामेंट में कि सर लॉ इनेबल करेगा पुलिस को और सेंट्रल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी को कि वो कलेक्ट करेंगे, स्टोर करने लेंगे, एनालाइज करेंगे फिजिकल और बायोलॉजिकल सैंपल्स को, जिसमें आंखों का रेटिना स्कैन हो सकता है, आइरिस का, और आपके पास में जो भी अरेस्टेड पर्सन होगा उसका प्रॉपर डेटा होगा। और वो प्रॉपर डेटा किसके पास होगा? नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के एसओपी, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर के अनुसार पुलिस स्टेशन में जमा किया जाएगा आपके पास में, ठीक है। तो कानून कौन सा है? Criminal procedure identification act. Pass कब हुआ था? अप्रैल 2022 के अंदर। पुलिस या इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी कलेक्ट करेगी, स्टोर करेगी, एनालाइज करेगी फिजिकल बायोलॉजिकल सैंपल्स को, रेटिना और आइरिस स्कैन को भी, है ना। तो यहां पे कुछ provisions they have been entirely implemented on the ground. तो police officials have cited logistics and the connectivity issues के सर हम इसको लागू नहीं कर पा रहे। क्यों नहीं कर पा रहे सर? आपके पास में क्रियान्वयन के लिए लॉजिस्टिक्स और कनेक्टिविटी के मुद्दों की हवाला दिया जाता है।
एनसीआरबी रेस्पॉन्सिबल है, वो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर को तय करेगी किस तरीके से इस डेटा को रखरखाव होने वाला है, है ना। तो एक्ट और rules don't explicitly mention DNA sample face matching, they are plan to be roll out approximately 1300 location पे पूरे भारत में, ठीक है ना। तो पहले हमारे पास में आजादी के पहले का कानून हुआ करता था identification of the prisoners act, इसको कहीं ना कहीं हम बदल दे रहे हैं और अब सीआरपीआई एक्ट के अनुसार आप ज्यादा से ज्यादा एडवांस बायोमेट्रिक डेटा भी पुलिस वाले कलेक्ट करने वाले हैं, है ना। तो एमएचए ने एक डोमेन कमेटी बनाई है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स गृह मंत्रालय ने, जहां सेंट्रल लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज भी साथ-साथ में हैं। इस तरीके से इस कानून को इंप्लीमेंट किया जाना चाहिए। वो मेजर करेंगे, कलेक्शन मेजरमेंट कलेक्शन यूनिट्स भी आपके पास में होने वाली है, हर राज्य की अलग-अलग होने वाली है, वो मेंटेन करेंगे नेशनल लेवल का डेटाबेस एनएच एनसीआरबी के द्वारा, ठीक है। बस ये बेसिक सी चीज है। फिर है food labels to have QR code. FSSAI क्या है? फूड सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स को लेकर के एक अथॉरिटी है इंडिया में, food safety standard authority of India. यह अभी रिकमेंड की है कि सर एक क्यूआर कोड होना चाहिए हर एक खाद्य प्रोडक्ट के ऊपर, हर जो चीज आप खाओगे उस पर क्यूआर कोड होगा। अच्छा, वो क्यूआर कोड क्यों होगा? ताकि सर जो विजुअली इंपेयर्ड लोग हैं, जो कहीं ना कहीं दृष्टिबाधित व्यक्ति हैं, है ना, उन्हें खाद्य उत्पादों की जो बेसिकली जानकारी मिल सके, है ना। जैसे सपोज किसी आदमी को कुछ चीज प्रॉपर नहीं दिख रही है, suppose there is something which is to be, uh, to be at in and I am not able to, ना लाइक नहीं दिखता है, तो मैं क्या कर सकता हूँ अपने फोन में, सपोज मेरे पास फोन है, मैंने अपने फोन का कैमरा चालू किया, क्यूआर कोड होगा उसके ऊपर मैं थोड़ा स्कैन करूंगा तो वो अपना आप मेरे को रीड करके बताएगा, है ना, कि ओके ये मैगी है, ओके ये पार्ले जी है, ओके ये बीका जी है। समझने की कोशिश कर रहे हो आप लोग, ये वेजिटेरियन है, ये नॉन वेजिटेरियन है, इसमें एडिटिव्स है, इसमें नहीं है, वो सारी जानकारी देगा आपको। सो यहाँ पे, uh, this will ensure the access to the safe food for all including the individual with special need such as visually impaired individuals as well. तो क्यूआर कोड क्या होता है, ये इस तरीके से दिखता है, क्विक रेस्पॉन्स कोड कहते हैं इसको, ठीक है ना। और यहाँ पे <clears throat> एफएसएसआई ने बेसिकली बोला है इंपेयर्ड व्यक्तियों के लिए फूड प्रोडक्ट्स पे यह होना जरूरी है। तो अब आप इसमें लिख सकते हैं कि किस तरीके से फूड सेफ्टी के लिए भारत में कदम उठाए जा रहे हैं। तो आप जो कहते थे ना कल बेसिकली कुछ बच्चों ने कहा था कि गुरुजी हमारे एग्जाम्पल्स कैसे बेहतर होंगे, ये ऐसे बेहतर होंगे, है ना। अब गोल क्या है कि जो भी कंज्यूमर्स हैं, चाहे वो बेसिकली हमारे जैसे साधारण हो, चाहे बेसिकली दृष्टिबाधित ही क्यों ना हो, सबको सेफ फूड मिले। श्री कृष्णा, सबको सेफ फूड मिलना चाहिए। तो यहां पे uh, FSSAI has already established comprehensive regulations in the FSSAI Regulation 2020. यहां पे सारी इंफॉर्मेशन देनी होगी लेबल से रिलेटेड, है ना। कैसे?
आपके प्रोडक्ट का नाम क्या है भैया, इसकी सेल्फ लाइफ कितनी, कितने टाइम में ये खराब हो जाएगा, इसमें क्या क्या न्यूट्रिशन है, कितने कैलोरी, क्या प्रोटीन, क्या कार्बोहाइड्रेट, क्या लिपिड, क्या फैट, वो बताओ। ये वेजिटेरियन है या नॉन वेजिटेरियन है वो बताओगे, है ना। अगर है तो यहाँ पे उनका लोगोज लगाओ। अगर यहाँ पे इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट इसमें शामिल किया गया इसको बनाने के लिए, वो उनका नाम लिखो। कोई एलर्जन हो सकता है कि सर इसको खाने से आपको ये एलर्जी हो सकती है, तो उसको मेंशन करो, एलर्जन की वार्निंग दीजिए। तो ये सारी चीजें बेसिकली क्यूआर कोड के माध्यम से स्कैन करते ही आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, है ना। ये देखो कैलॉग्स, ये रहा क्यूआर कोड, कैलॉग्स का क्यूआर कोड, है ना। अब ये क्यूआर कोड क्या है, इसको जैसे ही आप स्कैन करोगे it will give you exact information कि प्रोडक्ट का नाम क्या है, न्यूट्रिशन फैक्ट क्या है, सेल्फ लाइफ क्या है, इंग्रेडिएंट क्या है, एलर्जेंस क्या है, वेजिटेरियन है, नॉन वेजिटेरियन है, सारी इंफॉर्मेशन देगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे 2016 का बेसिकली हमको याद आना चाहिए right of persons with disabilities act 2016। अब इसमें बेसिकली जो है विकलांग व्यक्तियों के अधिकारों और जरूरतों को मान्यता दी गई थी, है ना, कि किसके लिए बेसिकली यह विकलांग व्यक्तियों के लिए पहुंच और स्वास्थ्य को बढ़ावा देने पर भी जोर देता है कि सर उनके लिए हेल्थ से रिलेटेड जो चीजें हैं वो एक्सेसिबल हो, उनको प्रमोट किया जाए ज्यादा से ज्यादा, है ना। किन किन को बेसिकली यहाँ पे इंक्लूड किया गया था, blindness, low vision, leprosy, locomotor disability, dwarfism, intellectual disability, mental illness, cerebral palsy, specific learning disability, speech and language disability, hearing impairment, deaf and hard to hear, multiple disabilities, uh, of the deaf and blindness, and the chronic neurological disconditions, aut-, uh, autism spectrum disorder, sickle cell anemia, hemophilia, thalassemia, multiple sclerosis, Parkinson's disease, acid attack victims, muscular dystrophy. याद रखना ये प्रश्न पूछा गया है दोस्तों, है ना। पहले मात्र 7 को ही बेसिकली पर्सन विद डिसेबिलिटीज माना जाता था, अब यहाँ पे 14 और केसेस को जोड़ा गया है, तो अब टोटल केसेस कितने हो गए हैं, 21 हो गए। यहाँ पे एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया, क्या एसिड अटैक विक्टिम को भी पर्सन विद डिसेबिलिटी माना जाएगा, क्या उन्हें भी बेसिकली दिव्यांगजन माना जाएगा? यस, माना जाएगा। किस एक्ट के अनुसार है? पर्सन विद डिसेबिलिटी बिल 2016 के अनुसार। ये याद रखेंगे, ये कईयों को शायद नहीं पता था, I guess अभी आपको ये चीज की जानकारी होना शुरू हो चुका है, ठीक है, तो इसको अच्छे से लिख लीजिएगा। अब भूटान और चीन में बेसिकली जो है सीमा वार्ता चल रही। भूटान की सीमा से बेसिकली, आ, आ, तिब्बत है ऊपर नॉर्थ के अंदर, है ना, जो कि चाइना का बेसिकली ऑटोनॉमस रीजन है। तो अभी यहाँ पे कुछ सीमा को लेकर के बेसिकली डोकलाम क्लैशेस पहले भी आपने सुना होगा, उसी से रिलेटेड बात चल रही है। GS paper 2 international relations, Bharat और उसके पड़ोस के प्रसंग में इसको पढ़ा जाना चाहिए। तो 25 से बेसिकली बाउंड्री टॉक्स चल रही है आपके पास में, वह पिछले 2016 से बेसिकली ये लगातार चल रही है। भूटान के विदेश मंत्री टांडी डॉर्जी बेसिकली चाइना के फॉरेन मिनिस्टर वांग यी से बेसिकली बीजिंग में मुलाकात करते हैं। And both side saying they want deal on demarcating the boundary soon. दोनों ही बेसिकली सीमाओं का निर्धारण करना चाहते हैं आपके पास में, ठीक है ना।
बस <clears throat> ये चीज है आपके पास में, कॉपरेशन होगा इनके दोनों के बीच में, किस लिए? ताकि जॉइंट टेक्निकल टीम काम करे, डिलिमिट किया जा सके, डिमार्केट किया जा सके कि भूटान और चीन की सीमा कहां से कहां तक है, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारी चीज आपको क्लियर होनी चाहिए। आपका भूटान है, तो तीन एरिया है बेसिकली जहां पे जो है डिस्प्यूट चल रहा है। तीन एरिया के अंदर डिस्प्यूट चल रहा है आपके पास में। कौन कौन से एरियाज में डिस्प्यूट चल रहा है आपके पास में? सबसे पहले आपको ये चीज पता होना चाहिए, डोकलाम, जो भारत, सिलीगुड़ी कॉरिडोर, भूटान और तिब्बत के बीच, चाइना के बीच वाला एरिया है, ठीक है ना। तो एक तो डोकलाम वाला एरिया है, पांगडा वाला एरिया आपके पास में, याकचू वाला एरिया आपके पास में, फिर है डरमाना एरिया आपके पास में, फिर यहाँ पे नॉर्थ में आ जाएगा आपके बायू एरिया, है ना, बायू वाला एरिया, फिर है आपके पास में मंचुमा वैली वाला एरिया आपके पास में, फिर है सेक्टेंग एरिया, सेक्टेंग एरिया। तो सर ये सारे एरियाज हैं चाइना और बॉर्डर, चाइना और भूटान के बॉर्डर डिस्प्यूट्स है जहां पे डिमार्केशन की बात की जा रही है, ठीक है ना। दैट्स इट, बेसिक है, हमें बेसिकली जानकारी चाहिए। दो एरिया ऑफ डिस्प्यूट्स है जो भारत बेसिकली निगोशिएशन के टाइम काफी सेंसिटिव रहता है, इंडो चाइना भूटान ट्राइजंक्शंस पे जो है डोकलाम और उसके आसपास के पश्चिमी सीमा का एरिया, और फिर है जाकरलोंग और पसमलोंग वैली, है ना। तो आपके पास में ये पूछ लिया जाएगा सर डोकलाम कहाँ है, सर चाकरलोंग कहाँ है, हाल ही में नो न्यूज में पासमलोंग कहाँ है। तो सर ये इंडो चाइना और इंडो चाइना भूटान के ट्राई जंक्शन पे। China has recently appeared a broadened scope of the dispute among, also bringing the areas along the Bhutan's eastern boundary of the Sakteng Wildlife Sanctuary, which borders the Indian states of the Arunachal. So कुछ ऑब्जर्वर्स ने इन्होंने बेसिकली बेसिकली व्यूज किया है कि सर यहाँ पे आ, वो टैक्टिक है कि कैसे भूटान को पुश किया जा सकता है चाइना के ऑफर को लेकर के, है ना, ताकि वो डोकलाम वाला एरिया बेसिकली चाइना को दे दिया जाए और आपके पास में जो कि स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट है बीजिंग के लिए, और इसके एक्सचेंज में बेसिकली जो है उसको उसकी नॉर्थ की टेरिटरी रखने दिया जाएगा। तो सोचने की कोशिश करो, जो सेक्टेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वहां पे एक आर्टिफिशियल रूप से बेसिकली लड़ाई जारी की गई है, सेक्टेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, है ना, इधर अरुणाचल प्रदेश के साथ में ये वाला। बोले सर ये क्या कर रहा है, ये इधर अरुणाचल प्रदेश का एरिया, और भाई साहब चाइना वाले क्या बोल रहे हैं कि सर ये जो एरिया है ना सेक्टेंग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का, तो बोले सर ये तो डिस्प्यूटेड है हमारे और भूटान के बीच में। भूटान बोल रहा भाई ये क्या बात हुई, इधर बोल रहा है डोकलाम डिस्प्यूटेड है, इधर बोल रहा है सेक्टेंग, इधर क्या आ गया अरुणाचल, इधर क्या आ गया आपके पास में, इधर नीचे आपके पास में चिकन नेक कॉरिडोर। तो भूटान को वो कह रहा है चलो जाओ मैंने तुम्हें ये एरिया दिया, तुम मुझे ये एरिया दे दो। और जो अभी ये ट्वेंटी फिफ्थ राउंड ऑफ टॉक चल रहा है ना, इधर ये मुद्दा इसीलिए क्रिएट किया गया कि चाहो मैं तुम्हें ये टेरिटरी देता हूं, तुम मुझे ये छोटी सी टेरिटरी इधर दे दो डोकलाम वाली। क्या भूटान देगा? प्रश्न इसके ऊपर है। क्या भूटान इसके लिए एग्री करेगा? अगर एग्री किया तो भारत से मात्र कुछ किलोमीटर्स की दूरी के ऊपर होगा चिकन नेक कॉरिडोर से चाइना, ठीक है। बस ये इतनी सी बात है और इसके बारे में हम लोग और आगे जानने की कोशिश करेंगे। हमारी नजरें लगातार इसके ऊपर बढ़ी रहेगी। We will keep focusing on क्या फ्रंटियर्स के ऊपर काम चल रहा है तिब्बत भूटान की सीमा के ऊपर। Let us move ahead.
with questions. आज आपका एक क्वेश्चन है ग्लॉफ से रिलेटेड, मेंस के आंसर राइटिंग है, what are the key challenge of the risk associated with the glacial lake outburst in the Himalayan region. Recent events basically Sikkim में, उसके बारे में जानकारी दो, और कैसे इंटीग्रेटेड मल्टीडिसिप्लिनरी अप्रोच जो है गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशन और साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन के साथ में लगाई जा सकती है ताकि मिटिगेट किया जा सके जो रिस्क है, अर्ली वार्निंग सुनिश्चित की जा सके, डाउनस्ट्रीम एरिया की कम्युनिटीज को रिजिलियंट बनाया जा सके इन हजार्ड से। आंसर आप सबमिट करने वाले हैं J J sir P W U P P S C channel पे, Jagdish Jangid sir P W search करेंगे तो मिल जाएगा। जगदीश जांगिड़ सर पे आप बेसिकली जो है अपना होमवर्क बेसिकली सबमिट कर पाएंगे दोस्तों। विद दिस बीइंग सेड, आज की क्लास के लिए इतना ही रहने वाला है। गोज विदाउट सेइंग, आज आपके लिए सात बजते ही एक टेलीग्राम चैनल के ऊपर लाइव सेशन हम लोग होस्ट कर रहे हैं। We are hosting a Telegram live, अभी होने वाला है थोड़ी ही देर में। अगर आप यहाँ पे ऑब्जर्व करेंगे एक घंटे के अंदर टेलीग्राम लाइव होगा, और ये टेलीग्राम लाइव में हम किसकी जानकारी दे रहे हैं, what information that we are bringing for you here. Sir इस टेलीग्राम लाइव में हम आपसे कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। What are the questions that we are going to discuss over here? Yes, here it is. हम समावेशी विकास की बात करेंगे, इंक्लूसिव डेवलपमेंट की बात करेंगे, इंक्लूसिव ग्रोथ की बात करेंगे कि जो हमारी आ, आ, कहीं न कहीं वित्तीय या फिर आपके पास में आर्थिक असमानता है वो हमारे मानव कल्याण के लिए, हमारी समृद्धि के आड़े आती। और तब तक बेसिकली जो है आर्थिक विकास देश का नहीं हो सकता जब तक समावेशी विकास ना हो। समावेशी मतलब inclusive, last in the line, उसको भी साथ में लेके चलना। तो सर आज की क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा, है ना। तो एक इनिशिएटिव हमने अभी बेसिकली चालू किया है जिसको हमने नाम क्या दिया है आपका, डेयर इनिशिएटिव। क्या नाम दिया है? डेयर इनिशिएटिव। और इसके ऊपर हर रोज आपकी आंसर राइटिंग होगी इसी टेलीग्राम चैनल में, जगदीश जांगिड़ सर पीडब्ल्यू पे। सुबह सात बजे क्वेश्चन दिया जाएगा, दिन में आंसर लिखो, शाम को डिस्कस किया जाएगा मॉडल आंसर के साथ में, हिंदी इंग्लिश दोनों में। तो ज्वाइन कीजिएगा, आज से ही आपकी आंसर राइटिंग इस पे शुरू करवा दी गई है दोस्तों। With this being said, thank you, जय हिंद, सर्वदा शक्तिशाली, God bless you all. Hope you like this session. If you like this session, share it among the friends as well. Thank you. Jai Hind.